बीलवडा में कर्फ्यू के बीच सिटी कोतवाली और भीमगंज थानाक्षेतर के लोगों को राहत दी गई है जहां 11 बजे से 3 बजे तक बाजार में जरूरत का सामान खरीदने लोग निकले इस दोरान अतिरिक्त जिला क‌लेक्टर शेहर नंद किशोर राजोरा ने बाजार का जाय जा लिया और बिना मास्क दिखे व्यापारियों के चालान काटे इसके साथ ही व्यापारियों को नियमों की अवहिलना करने पर कठोर कानूनी कारवाई की चेतावनी दी गई इस माहमारी को लेकर एक अवेड़ेस करने के लिए ये एक निन्ने लिया गया गयाता है कि इस मार्केट में जो भी पब्लिंग सवारी शोपिंग करने के लिए आ रही है वो सिर्फ टू विलर लिखके आएगी वो भी सिंगल सवारी ताकि बाजार में भी अर्थ विवस्तान फची वीर्षा की गए में लुगे की जाया है तरिवहार इसके अलावा जो पुर का वरब जिश्चि receiving कर दिये गहां इसके अलावा हु Mamre चार अउत्या पर मारे ज υडोख करकर का कि विछेवक की इसको दिसका लगावार है जिसको जिसन की इजासट For वही उजिन सिटी में आएगा प्लाज और वो सिर्फ टू विलर पे आएगा वो भी सिंगल सावारी आएगा अपनी शॉपिंग करेगा अपने गर्ज आएगा हमारा पहला उद्देश से आम जनता को और हमारे जो व्याप्यारिक पर्थिस्टान के लोग हैं उनको समझाईस के माध्यम से सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पेने इन चीजों के हम समझाईस करने के लिए मार्केट में लगातार, हमारे जो एग्जुकेट्व मजिस्टेट, ह हमारे जो पुलिस ओफिसर्स हैं, वो सब हम राउंड पे हैं और हमारा उद्देश जिला परशासन का सिर्फ यह है कि लोगों को समझाईस के माध्यम से इस चीज़ को समझाया जाए कि कोरोना से लड़ाई, नियमों की पालना करके, सोशल डिस्टेंसिंग रखके, मास्क प समझाईस कर रहे हैं, एडियम सीटी लगातार बिलवड़ा में गस्त कर रहे हैं और यह लोगों को समझा रहे हैं, और जिन्हों ने दुकान पे बेट के मास्क नहीं लगा रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग से पालना नहीं कर रहे हैं, उनके वो चालान बना रहे हैं, लगात वो सोशल वोल इंटरस भी लोड़ा श्वेड में गस्त कूम रहे हैं और समझा इसका परियास कर रहे हैं, और यह समझाने का परियास क्या रहा है, प्रसाशन दुआ रहा है, यह सोशल डिस्टेंसिंग से पालना करें, और मास्क लगा कर ही दुकान पर बैठें, कैमरा परस